नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, खूब पैसा कमाना है तो एक काम करना आज से ही बंद कर दें। वो कौन से काम है और आखिर वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको दुनिया में हमेशा जाहिर नहीं करनी चाहिए और सफल होना है तो क्या करना चाहिए। तमाम बातें जारी हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिए। देखिए, जो मिथुन वाले हैं ना, बुध की राशि है, वायु तत्व की राशि है और मिथुन वाले बड़े ही बुद्धिमान होते हैं। जैसे कि चूंकि वायु तत्व की राशि है, जैसे वायु के अंदर फैलाव है, विस्तार की सीमा नहीं होती और तत्वों की सीमा भी नहीं होती, तो उसी प्रकार जो मिथुन वाले हैं उनके अंदर जीवन में आकस्मिक चीज़ें बहुत होती हैं। बड़े ही बुद्धिमान होते हैं, बहुत ज्ञानवान होते हैं, आध्यात्मिक होते हैं मिथुन वाले। और बुद्धि से ज़्यादा जो सोची जा सके ऐसी राशि है मिथुन वाले। यानी जहाँ पर दिमाग आपका काम करने बंद कर दे, वहाँ से आगे तक की सोच रखने वाले मिथुन वाले होते हैं, बड़े ही टैलेंटेड। क्योंकि स्वामी बुध है तो यहाँ पर बुद्धिमान बना देता है, वायु की ताकत मिल जाती है और ये चीज़ें आपको पावर मिल जाती है। अब यहाँ पर जो शनिदेव है ना, वो आपके भाग्य को मजबूत करते हैं, यानी सोने पे सुहागा। वैसे तो जो मिथुन वाले होते हैं इनके तरह दूसरा कोई हो ही नहीं सकता, बड़े ही खूबसूरत होते हैं। ऐसा ज्योतिष कहता है कि मिथुन वालों की आंखें बहुत खूबसूरत होती हैं, आंखें बोलती हैं और 90% मिथुन वाले खूबसूरती लिए हुए ही होते हैं। बहुत कम ही मिथुन वाले होते हैं जो दिखते अच्छे नहीं हैं, अच्छे दिखते हैं, बहुत खूबसूरत। इनके आंखें जो होती है ना, नयन आकर्षण पैदा करती है। हर व्यक्ति एक बार पलट कर इनको जरूर देखना चाहता है। हाजिर जवाब भी बहुत होते हैं, क्विक आपको इनकी तरफ से जवाब मिल जाएगा। कोई भी सवाल हो फटाफट से बोलेंगे, बहुत अच्छा बोलते हैं, एकदम से सटीक जवाब सही समय पे। थोड़े चंचल होते हैं और एकदम से परफेक्ट होते हैं। लेकिन कहते हैं ना, हर किसी में कुछ ना कुछ कमियां होती है, हर एक चीज़ में कमियां होती है। बिल्कुल 100% परफेक्ट जीवन में किसी का नहीं है। कोई भी हो, राजा महाराजा हो, प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, कहीं ना कहीं एक कोना खाली होता है हर किसी के जीवन में। अब मिथुन वालों के भी जीवन में एक कमजोरी होती है जो इनके लिए खालीपन है। अब इन कमजोरियों से कैसे बाहर निकले, क्या है कमजोरी? और वो है कंफ्यूज होते हैं। अक्सर दो राह पर कंफ्यूज हो जाते हैं। जब भी दो चीज़ें चुनने को मिलती है ना, ये लेना है वो लेना है, कंफ्यूज हो जाते हैं, कौन सा लें, जाए ना जाए, ले या ना ले। इसी चक्कर में सब कुछ हाथों से निकल जाता है कभी-कभी।
लापरवाह भी होते हैं, बहुत ज़्यादा। जितने बुद्धिमान उतने ही लापरवाह, और छोटी-छोटी लापरवाही भारी पड़ जाती है। इसी कारण से हानि भी अक्सर आपको उठानी पड़ती है। अब जो मिथुन वाले हैं, सही टाइम मैनेजमेंट के लिए क्या करें कि धीरे-धीरे जीवन में सब कुछ अच्छा हो जाए।
क्या करें सही टाइम मैनेजमेंट के लिए? क्या करें?
तमाम बातें जारी हैं, वीडियो के अंत तक बनी रहिए। देखिए, कभी भी जीवन में जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, जल्दबाजी में कुछ भी करने से बचिए। जब भी कुछ करना हो सोच समझ कर निर्णय लें। नहीं ले सक रहे हैं खुद से तो अपने बड़े बुजुर्गों की, सीनियर की सलाह से करें। वैसे जीवन में अगर आपको लगे कि संघर्ष बढ़ गया है, अगर आपको लगे कि जीवन में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, हर कदम पर आप परेशानी में हैं, आपको बाहर निकलने के रास्ते नहीं मिल पा रहे हैं, तब चूंकि यहाँ पर देखिए अक्सर क्या होता है ना, मिथुन वालों के जीवन में करियर को लेकर संघर्ष होता है। अभी तक हमने आपको बताया कि वो कौन से काम हैं जो आपको नहीं करना चाहिए और आप होते कैसे हैं। अब चूंकि यहाँ पर करियर को लेकर जीवन में संघर्ष है और करियर जब बढ़िया चलेगा तो खूब पैसे भी आएंगे, तो आपको वो कौन सा ग्रह है जिसको मजबूत करना है। वैसे तो भाई बहन का रिश्ता आपका काफ़ी नज़दीकी होता है और आपके जो राशि के स्वामी हैं बुधदेव, अगर खराब हो जाए तो रिश्तों में दूरियां आ जाती हैं। इसका कारण होता है आपका अहंकार, व्यक्तिगत अहंकार। भाई से रिश्ता रखना, बहन से रिश्ता रखना, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, वरना जीवन में संघर्ष बढ़ जाएगा। और इन संघर्ष को कम करने के लिए आप चाहते हैं सफलता आसानी से मिले, सरलता से सफलता की ओर बढ़ें, तो ऐसे में मंगलवार और शनिवार के दिन शाम के समय सुंदरकांड का पाठ कीजिए या सुन लीजिए, ऑडियो चला दें, आराम से सुन लें, इससे भी आपको लाभ होगा। जीवन में जो स्ट्रगल वाला पार्ट है वो ठीक हो जाएगा। वैसे तो मिथुन वालों को जीवन में धन अपनी शर्तों पे चाहिए, धन तो चाहिए, कमाते भी बहुत हैं, लेकिन बचा पाना आसान नहीं होता। और ये धन के लिए, धन के पीछे पीछे भागना, बहुत ज़्यादा हाय हाय करना, बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ करना, ये इन्हें नहीं आता। शायद इसीलिए धन आता तो है पर बचता नहीं, या फिर बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते तो सिंपल तरीके से जितना आ गया उतने में ही खुश हैं। अब आप चाहते हैं कि धन खूब आए, धन बचे भी। अब इसके लिए आप क्या करें? चूँकि मिथुन वाले लोग बड़े बुद्धिमान होते हैं, कभी-कभी सनकी हो जाते हैं, और चूंकि वायु तत्व की राशि है ना, तो समस्या भी वायु तत्व की होती है।
इनसे आपको निकलना होगा। भ्रम की समस्या, दुविधा की समस्या, सांस की समस्या, ये समस्याएं आपके जीवन में ज़्यादा होती है। आपको अपना स्वभाव, अपना स्वास्थ्य सब कुछ ठीक रखना है तो फिर आपको ये चीज़ों का अभ्यास भी करना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए। और मंगलवार के दिन मीठी चीज़ों का दान करें तो धन आसानी से आएगा, बचेगा भी, सरलता से बचा भी पाएंगे। मिथुन वालों, चूंकि बुध की राशि है और यहाँ पर स्वामी आपके बुध हैं, तो मिथुन वालों के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह बुध ही होता है। और अगर आपका बुध मजबूत हो तो आप बहुत बुद्धिमान होते हैं। लेकिन यहाँ पर बुध चूंकि दुविधा भी देता है, तो इसलिए ऐसी स्थिति में दुविधाओं से बचने के लिए भी आपको हनुमान जी के ही शरण में रहना, यानी मंगल यहाँ सर्वे सर्वा है। लेकिन मन की दुविधाओं से निकलने के लिए, करियर में तेजी से आगे बढ़ने के लिए बुधवार की शाम को अपनी सबसे छोटी उंगली में कांसे का छल्ला धारण करें तो अच्छा होगा। सोना मत धारण करें वरना परेशानी ज़्यादा बढ़ जाएगी। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।